नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। इस वीडियो में उदाहरण चार का हल करेंगे। देखिए, इस उदाहरण में क्या कहता है, ग्राफ द्वारा जांच कीजिए कि समीकरण युग्म संगत है, यदि ऐसा है। देखिए, इस प्रश्न में क्या कहता है, यह युग्म संगत है, यदि ऐसा है तो उन्हें ग्राफ द्वारा हल कीजिए। देखिए, इससे पहले इंट्रोडक्शन वाला वीडियो अगर आप नहीं देखें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए, उस वीडियो को एक बार देख लें ताकि इसको समझने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए, इसको हल करते हैं। देखिए, ये दो चर वाला रैखिक समीकरण है, तो इसका देखिए आलेख कैसे होगा, यानी ग्राफ एक सरल रेखा होगा, ठीक है। तो इसका दो हल निकालेंगे, ठीक है, और इस समीकरण का भी दो हल निकालेंगे और इसका आलेख खींचेंगे। तो देखिए, इसको हल करेंगे। देखिए, समीकरण एक से, देखिए समीकरण एक में दिया है x plus तीन वाई बराबर छः। देखिए, इसको इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा, देखिए यहाँ प्लस है तो ये हो जाएगा माइनस, ठीक है। अब देखिए यहाँ एक टेबल बना लेंगे। देखिए, आलेख खींचने के लिए दो बिंदु की आवश्यकता होगा, ठीक है, यानी एक रेखा खींचने के लिए दो बिंदु आवश्यकता होगा, तो दो हल निकालेंगे। देखिए, y का मान शून्य ले लेते हैं, ठीक है। तो देखिए तीन वाई है, अगर y के जगह शून्य लेंगे तो तीन गुना शून्य क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए y अगर शून्य लेंगे तो ये शून्य हो जाएगा, तो छः में शून्य घटाएंगे तो क्या होगा, छः ही प्राप्त होगा, यानी x का मान हो जाएगा छः, ठीक है। अब देखिए y का मान दो ले लेंगे तो ये दो तिया कितना हो जाएगा, छः। देखिए y दो लिए तो दो तिया छः, छः में छः घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, शून्य, यानी x का मान शून्य प्राप्त हो गया, ठीक है। तो देखिए ये पहला हल और देखिए ये दूसरा हल, यानी दो हल प्राप्त हो गया, दो बिंदु, यानी इससे हम रेखा खींच सकते हैं, ठीक है। अब देखिए समीकरण दो से, समीकरण दो से देखिए दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर बारह। देखिए इसको इधर ले आएंगे तो ये माइनस है तो इधर आके ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दो एक्स, एक्स दो गुना में है तो ये बट्टे में आ जाएगा, ठीक है। देखिए दो यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ भी दो हल निकालेंगे।
देखिए आपकी इच्छा अनुसार देखिए यहाँ y को इधर लाए, आप चाहे तो x को इधर ला सकते हैं, उसे कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए आप अपनी इच्छा अनुसार से कुछ भी मान रख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए y ले लेंगे, देखिए y अगर शून्य लेंगे तो ये तीन गुना शून्य, ये शून्य हो जाएगा, तो दो से बारह को भाग देंगे तो y शून्य लेंगे तो x कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। है ना। देखिए तीन गुना देखिए यहाँ y लेंगे शून्य तो तीन गुना शून्य ये शून्य हो जाएगा, और ये बारह, बारह को दो से भाग देंगे तो छः आएगा, ठीक है। अब देखिए y अगर माइनस चार ले लेते हैं, ठीक है, तो देखिए ये कितना हो जाएगा, देखिए y के जगह ले लेंगे माइनस चार, ठीक है। तो देखिए देखिए तीन चार बारह, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो देखिए बारह में बारह घटाएंगे शून्य, शून्य बटा दो, शून्य को दो से भाग देंगे तो क्या होगा, शून्य प्राप्त होगा, ठीक है। तो देखिए x हो जाएगा शून्य, ठीक है। तो देखिए यहाँ से भी दो हल प्राप्त हो गया। देखिए यहाँ जरूरी नहीं नीचे लिखना, इसको लिख दिया आपको समझाने के लिए, आपको नहीं लिखना, ऐसे आपको टेबल बना लेना दो टो, ठीक है। अब देखिए इसका आलेख खींचेंगे, देखिए इस प्रकार, देखिए यहाँ x अक्ष खींच लिए, ठीक है, और ये y अक्ष। अब देखिए देखिए यहाँ देखिए x कितना है, छः, y शून्य है, ठीक है। तो देखिए x छः है तो x की तरफ देखिए यहाँ छः में जाएंगे तो देखिए ये बिंदु यहाँ पर हो गया, ठीक है। यानी देखिए x कितना है, x छः और y शून्य, यानी y की तरफ नहीं चलेंगे, ठीक है। तो ये बिंदु यहाँ आ गया। अब देखिए यहाँ देखिए x शून्य y दो है, ठीक है। तो देखिए x की तरफ नहीं चलेंगे, x शून्य y की तरफ चलेंगे दो कदम, तो यहाँ आ जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया जीरो कोमा दो, यानी x निर्देशांक हो गया शून्य और y निर्देशांक दो, ठीक है। इसका नाम चाहे तो आप दे सकते हैं, इसका नाम a दे देते हैं, ठीक है, और इसका नाम दे देते हैं, इस बिंदु का नाम b। अब इसको मिला देंगे तो एक आलेख प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए तो देखिए इस समीकरण का ये आलेख प्राप्त हो गया, ठीक है। अब देखिए समीकरण दो से देखिए x छः वाई शून्य है, तो देखिए x छः वाई शून्य तो यही बिंदु होगा, ठीक है। और दूसरा देखिए x शून्य वाई माइनस चार, देखिए आप अपनी इच्छा अनुसार से कुछ भी ले सकते हैं, ये जरूरी नहीं है माइनस चार, आप दो ले सकते हैं y का मान, एक ले सकते हैं, माइनस एक ले सकते हैं, प्लस एक ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
तो देखिए माइनस चार कहाँ पर होगा, ये बिंदु यहाँ हो जाएगा। देखिए माइनस चार यहाँ होगा, है ना। देखिए एक्स निर्देशांक शून्य और वाई निर्देशांक चार, ये हो गया। देखिए वाई माइनस जब चलेंगे तो इधर चलेंगे और इधर प्लस में, और एक्स इधर देखिए प्लस में और इधर माइनस इधर में, ठीक है। अब देखिए इसको मिला देंगे, देखिए तो देखिए इस समीकरण का ये आलेख प्राप्त हो गया। देखिए दोनों जिस बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है ये इस समीकरण युग्म का, देखिए इस समीकरण युग्म का ये हल प्राप्त हो गया, यानी एक्स छः और वाई शून्य, ठीक है। देखिए यहाँ प्रश्न में क्या बोला, देखिए संगत है, यानी यह समीकरण युग्म संगत युग्म है। तो देखिए इसका भी लिखेंगे कारण, चूंकि दोनों रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती इसलिए दिए गए समीकरण युग्म संगत है। देखिए दोनों एक ही जगह पर प्रतिच्छेद कर रहा है। देखिए ये इंट्रोडक्शन वाला वीडियो में बता चुके हैं। देखिए अगर देखिए समीकरण युग्म का अगर हल प्राप्त हो जाता है, ठीक है, यानी इसका एक हल प्राप्त होगा, ये अद्वितीय एक ही हल, यानी ये केवल एक हल प्राप्त हो रहा है। और देखिए कोई ऐसा युग्म भी हो सकता है जिसका अनंत हल है, ठीक है, बहुत सारे हल में हल है, तो उसको भी बोलेंगे, उस युग्म को भी बोलेंगे संगत युग्म। और जिसका कोई हल नहीं प्राप्त होगा तो उसको बोलेंगे असंगत युग्म। तो यहाँ देखिए हल प्राप्त हो रहा है, यानी प्रतिच्छेद कर रहा है, इसका मतलब हल प्राप्त हो रहा है, ठीक है। तो देखिए चूंकि दोनों रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है, ठीक है, यानी प्रतिच्छेद कर रही है, इसका मतलब इसका एक हल प्राप्त हो रहा है, ठीक है, इसलिए दिए गए समीकरण युग्म संगत है, ठीक है। अब देखिए प्रश्न में क्या बोला है, देखिए उन्हें ग्राफ द्वारा हल कीजिए, यानी इसका हल भी बताना है। तो देखिए इसका हल भी बताएंगे। देखिए देखिए अतः दिए गए समीकरण युग्म का हल यानी x बराबर छः और y बराबर शून्य। देखिए यहाँ क्या निकला, देखिए इसका हल x छः वाई शून्य, ठीक है, तो इसका ये हल प्राप्त हो गया, ठीक है। ये आप लिख सकते हैं अर्थात इसका मतलब यानी x यानी छः कॉमा शून्य, यानी ये हल प्राप्त हो गया। चाहे इतना लिख के भी आंसर लिख सकते हैं, चाहे इसको भी लिख दें, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हल प्राप्त हो गया इस समीकरण युग्म का, ठीक है। वीडियो अंत करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।